की बड़ी खबर है, बीजेपी पार्टी ने एक बड़ा फैसला लिया है। बीजेपी पार्टी ने जो बीजेपी पार्टी के अंदर नए नेता पिछले कुछ दिनों से आए अलग अलग पार्टियों से, उनको अलग अलग पोजीशंस दी गई हैं और आने वाले दिनों में उनको जो है और भी डेजिग्नेशन दिए जा सकते हैं। लेकिन जो अभी बीजेपी ने फैसला लिया है, जिसकी अध्यक्षता, जिस मीटिंग की अध्यक्षता रविंदर रैना जम्मू कश्मीर यूटी बीजेपी के अध्यक्ष ने की और उन्होंने नॉमिनेट किए हैं state executive members Bharatiya Janata Party के, जिनमें दविंदर सिंह राणा जिन्होंने कुछ दिन पहले ज्वाइन किया, उनको स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर बनाया गया है। साथ में Surjeet Singh Salathia जी, साथ में कमल अरोड़ा जी, प्रेम सागर अजीज जी, धर्मवीर सिंह जम्वाल जी, why we Sharma ji जो फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, सोमनाथ खजूरिया और अरशद चौधरी जी, इन सभी को जो है फिलहाल स्टेट एग्जीक्यूटिव का मेंबर बनाया गया है, जो भारतीय जनता पार्टी ने अभी अभी डिसीजन लिया है। और ये बड़ा फैसला जो है अभी एक मीटिंग के अंदर लिया गया है। और इसके अलावा आने वाले दिनों में इनके लिए कुछ और पोजीशन भी भारतीय जनता पार्टी में दी जा सकती है, जिसकी अभी तक तो कोई जानकारी नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में ये जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी इन नेताओं को क्या क्या पोजीशंस देती है। लेकिन अभी फिलहाल जो खबर आ रही है उसमें स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर इन आठ नेताओं को बनाया है जो अभी कुछ दिनों से जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किया है, जिनमें दविंदर सिंह राणा एक बड़ा चेहरा नेशनल कॉन्फ्रेंस से जो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की है, फॉर्मर एम एल ए रह चुके हैं, फॉर्मर एडवाइजर रह चुके हैं चीफ मिनिस्टर जब उमर अब्दुल्ला हुआ करते थे। इसके अलावा फॉर्मर मंत्री रह चुके हैं Surjeet Singh Salathia और कमल अरोड़ा जो कि बीजेपी बिश्ना जो कि इस समय बीजेपी में है लेकिन वो बिश्ना से एम एल ए रह चुके हैं। फॉर्मर मिनिस्टर और एम एल ए प्रेम सागर अजीज व धर्मवीर सिंह जम्वाल जो कि फॉर्मर डिप्टी मेयर रह चुके हैं, why we Sharma जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट रह चुके हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, और सोमनाथ खजूरिया जी और अरशद चौधरी जी, इन सबको जो है स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर जो है बनाया गया है भारतीय जनता पार्टी ने। इसके अलावा जो है Jammu Kashmir union territory working B J P की जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी की जो यूनिट है वो एक वर्किंग कमेटी की मीटिंग भी करने जा रही है जो कि सोलह नवंबर को होगी। सोलह नवंबर को विजयपुर सांबा में, जिसकी अध्यक्षता बीजेपी के स्टेट प्रधान रविंदर रैना करेंगे और उसमें इन सबको जो है नॉमिनेट कर दिया जाएगा एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर्स के तौर पर। ये अभी तक की बड़ी खबर है। आप लोग देखते रहें जेके मीडिया। तब तक के लिए इजाज़त दें, सभी को राम राम।